हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राजन, आप देख रहे हैं हमारा new channel RD boutique. और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूं कि हम पुरानी साड़ी से किस तरह से laycha बना सकते हैं, लहंगा भी इसको बोलते हैं, किस तरह से बनाएंगे। आज के वीडियो में पूरा मैं इसका कटिंग आप सभी लोगों को समझा रहा हूं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो साड़ी पे अगर इस तरह से लेस वगैरह लगा है तो इसको हम सबसे पहले यहाँ से निकाल लेंगे। ये पूरा लेस हमें ओपन कर लेना है, ये इस तरह से खोल देंगे इसको। आप सिलाई भी इसका निकाल सकते हैं अपने हिसाब से, जिस तरह से करना चाहें। लेस पहले निकाल लेंगे, फिर देखते हैं कपड़े को बिछाना कैसे है। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिन्हें नहीं मालूम हमारे मेन चैनल के बारे में तो दिलीप टेलर्स एंड बुटीक आप यूट्यूब पर सर्च कीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन पे लिंक चेक कीजिए, उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी लोगों से उम्मीद है कि आप वीडियो को लाइक करेंगे, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ से अलग कर दिया, अब इसको साइड करते हैं और कपड़े को बिछाते हैं पहले। तो इस कपड़े को सबसे पहले डबल फोल्ड कर लेते हैं। तो इसका जो बिछाने का तरीका है इसको मैं एक छोटे कपड़े पर आप सभी लोगों को अभी समझा दूंगा बिछाने के बाद, ताकि किसी को भी कोई कंफ्यूजन ना रहे। पहले इसको डबल फोल्ड करना है, उसके बाद इसको चूड़ीदार की तरह बिछाना है। तो चलिए देखते हैं छोटे से कपड़े पर कि इसको बिछाना कैसे है, ताकि सभी को क्लियर हो जाए। तो ये देखेंगे, ये हमने एक कपड़ा लिया, मान के चलिए कि ये आपकी साड़ी है या फिर जो भी कपड़ा जिससे आप laycha बनाना चाहते हैं। तो इसको हम सबसे पहले डबल फोल्ड में बिछाएंगे। किस तरह से, ये ऐसे मोड़ेंगे लंबाई की तरफ से, बराबर ध्यान से इसको देखिएगा क्योंकि कपड़ा बिछाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है laycha की कटिंग पे। ये इस तरह से हमने इसको डबल फोल्ड कर दिया। अब क्या करेंगे, इसको ये इस प्रकार से बिछाना है और उसके बाद सीधा ऐसे रख लेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि इसको बिछाना कैसे है। अब बात करते हैं मेन इसके कटिंग की। तो फ्रेंड्स कटिंग के लिए हमें आवश्यकता है मेज़रमेंट की। तो इसका सिर्फ दो मेज़रमेंट हमें चाहिए, एक है लंबाई जो सैंतीस इंच का है और कमर बत्तीस इंच का। बस ये दो नाप आपके पास होना चाहिए, फिर आप लहंगे की कटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान देंगे, ये जो कोना वाला हिस्सा है तो इस हिस्से पे हमें कमर को नापना है। अब इसको नापेंगे कैसे, बत्तीस इंच का कमर है तो इसको लेंगे हम आठ इंच, ये आठ इंच पर निशान, और उसके बाद मार्जिन दे देंगे आधा इंच का, तो कंप्लीट निशान लगेगा साढ़े आठ इंच पर। कोई भी आपका साइज हो कमर का, उसका फिक्स निशान लगाएंगे, फिर आधे इंच का देंगे मार्जिन। अब ये तो ठीक है, हमने कमर को नाप लिया, साढ़े आठ इंच पर निशान भी लगा दिए, लेकिन कमर को राउंडिंग शेप देना होता है। कभी भी आप laycha cutting करेंगे तो ये देखिए, हमने पेन को साथ में रखा और टेप को एक स्थायी रखना है, ये इस प्रकार से, और राउंडिंग आएगी।
राइट हैंड को आप देखिए बिल्कुल एक स्थायी एक जगह पर रखा हुआ है और लेफ्ट हैंड से हम इस प्रकार से घुमा करके निशान लगा रहे हैं। तो ये एक बराबर राउंडिंग आप देंगे laycha cutting के लिए कमर पे। ये बातें मैंने पहले भी बताई है जब मैंने लाइचा का कटिंग बताया है, एक दो वीडियो मैंने पहले भी डाल रखा है। तो इसको ध्यान देना है और इसके बिना आपके लाइचा की कटिंग अच्छे तरीके से नहीं हो सकती। कमर के लिए हमने निशान लगा लिया। अब बात करते हैं लंबाई की। तो सैंतीस इंच लंबाई है, एक इंच का मार्जिन देंगे और वो मार्जिन हमें इधर ही छोड़ देना है, एक इंच इस तरह से छोड़ देंगे। अब बात करते हैं इसके फुल लंबाई की। तो ये लंबाई आ रहा है हमारा यहाँ पे सैंतीस इंच, तो ये सैंतीस इंच पर निशान। अब देखिए जो साड़ी का लेस हमने निकाला है उसको वापस से हम सिलाई करते हुए लगाएंगे। तो यहाँ पर आधे इंच का मार्जिन और छोड़ देना है ताकि लेस लगाने के लिए जो सिलाई हम लगाएंगे उसके लिए ये मार्जिन रहेगा और ऊपर जो हमने मार्जिन दिया एक इंच का वो ऊपर इस पे हम पट्टी वगैरह लगाते हैं तो वो उसके लिए है। अब जैसे हमने कमर पे राउंडिंग दिया है सेम उसी तरह से हमें राउंडिंग देना है नीचे घेर पर। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान से देखिए। यहाँ पर मैं एक और टेक्निक बता रहा हूँ किस तरह से करना है। ये साढ़े सैंतीस इंच पर हमने निशान लगाया और ध्यान देंगे ऊपर हमने एक इंच और छोड़ा है। उसके बाद ये टेप को इधर सरकाना है और वो जो एक इंच वाला हिस्सा है ये बिल्कुल नहीं सरकना चाहिए। देखिए इधर को पकड़े रहना है ये इस तरह से और उसके बाद सरकाएंगे टेप को, तो इसमें आपका लगेगा एक बराबर निशान। देखिए एक बार फिर से हल्का सा इधर ये सरकेगा और टेप को इस तरह से तिरछा करते जाना है। फ्रेंड्स ये टेक्निक अगर आप यूज़ करेंगे तो जो लाइचा कहीं पर छोटा बड़ा हो जाता है, पीछे से उठ रहा है, सामने से उठ रहा है, ये सारी जो प्रॉब्लम्स आती हैं ये प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व होंगी। तो ये इसी तरह से निशान लगाना है। तो ये हम पूरा लास्ट तक निशान लगाएंगे, जितना आ रहा है पूरा घेर यहाँ पर ले लेना है। अब इस निशान को देखिए ये किस तरह से हमें राउंड में मिला है। तो अब इसकी कटिंग करेंगे। और इस तरह से काटेंगे तो आपका जो लाइचा है वो परफेक्टली कटिंग होगा। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल राउंड कटिंग हुआ है यहाँ पर। और यहाँ पर कपड़ा कम पड़ा है तो यहाँ पर हमें जॉइंट लगाना है। जब भी आप लाइचा कटिंग करेंगे तो नीचे तरफ जॉइंट आएगा ही आएगा, तो इस जॉइंट को हमें यहाँ पर लगाना है। लेकिन उससे पहले मैं ऊपर की कटिंग बता देता हूँ। यहाँ पर भी राउंड पे कटिंग होगा।
तो ये ऐसे कटिंग होगा, सेंटर पे कट लगाना है। तो फ्रेंड्स ये जो जॉइंट लगाना है वो सिर्फ ऊपर के पार्ट में लगेगा, नीचे दोनों परतें पूरी पूरी निकल चुकी हैं, सिर्फ ऊपर दो परतों में जॉइंट आएगा। अब इस पे जॉइंट लगाने के लिए हम क्या करेंगे, कपड़े का यूज़ करेंगे। जो एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसको हम जॉइंट के रूप में यहाँ पर लगाएंगे। तो इसको उठाना है और थोड़ा सा इधर हम इसको मोड़ करके सरका लेंगे। जहाँ पर हमें जॉइंट लगाना है उसको देखते हैं। ये इस तरह से मोड़ लेना है। अगर नाजुक कपड़ा है, फिसलता है तो इस पर आप पिंस लगा लेंगे। पिंस का यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है कटिंग करते वक्त, क्योंकि पतले कपड़े हमेशा प्रॉब्लम करते हैं। तो इसलिए मैं सभी को सजेस्ट करता हूं कि आप सभी लोग पिंस का यूज़ करें। उसके बाद ये डबल कपड़ा हमने लिया है और इसको रखना है नीचे। किस तरह से रखेंगे उसको भी यहाँ पर देख लीजिएगा। तो जो जॉइंट वाला कपड़ा है फ्रेंड्स वो आधा इंच कम से कम अंदर रहना चाहिए, क्योंकि हमें सिलाई भी लगाना है जॉइंट करने के लिए। तो आधा इंच अंदर हम उसको रखेंगे और बराबर एक बराबर जमा लेना है पहले, और जमाने के बाद इसी के हिसाब से बराबर कटिंग कर देंगे। ये देखिए इसको आधा इंच हमने अंदर रखा हुआ है, ये इतना अंदर रहेगा। और ये सारी छोटी-छोटी बातें आप ध्यान में रखेंगे, नहीं तो फिर छोटा हो जाएगा कपड़ा। तो ये अब कटिंग हम इसकी भी स्टार्ट करते हैं। तो ये इस तरीके से आप जॉइंट लगाएंगे फ्रेंड्स। यहाँ पर हो सकता है कि आप कोई दूसरे तरीके से laycha की कटिंग करते हों, लेकिन ये जो तरीका है इसमें आपका laycha परफेक्ट कटिंग होगा। तो ये इसकी कटिंग हो चुकी है। अब बात करेंगे कमर बेल्ट की। कमर बेल्ट हमें कैसे निकालना है उसको भी देख लेते हैं। फ्रेंड्स कमर बेल्ट निकालेंगे हम 33 इंच का, 32 इंच का कमर है, थोड़ा सा मार्जिन दे करके काटना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, निशान लगाएंगे 4 इंच पर। सिंगल कपड़ा है ये, 4 इंच पे हमने निशान लगाया और निशान लगाने के बाद हम इसको कर देंगे डबल फोल्ड। 33 इंच पहले नाप लेते हैं, फिर इसको करेंगे डबल फोल्ड। तो ये देख सकते हैं आप, 33 इंच इसको नाप लेना है बराबर, या फिर डबल फोल्ड नहीं भी करेंगे तो भी डायरेक्ट कटिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, क्योंकि फोल्ड वगैरह करना वो सब सिलाई में देखेंगे। अगर सिलाई के लिए बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए तब मैं इसकी सिलाई ज़रूर बताऊंगा, तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए कि इसका सिलाई आप देखना चाहते हैं कि नहीं।
तो ये बेल्ट की कटिंग हमने कर दी है। ये इस तरह से डबल फोल्ड होकर के जॉइंट होगा। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप, लाइचा की कटिंग पूरी कंप्लीट हो चुकी है। जिन लोगों ने हमारे main channel Dilip tailors and boutique को सब्सक्राइब नहीं किया है वे हमारे मेन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि वहाँ पर रोज़ाना वीडियोस अपलोड होती हैं और उन वीडियोस से आप लोगों को फ़ायदा बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि ब्लाउज कटिंग से रिलेटेड ही वो चैनल है और ब्लाउज के ही ज़्यादा टिप्स वहाँ पर दिए जाते हैं। ये जो RD Boutique चैनल है, इस चैनल को भी आप सभी लोग सब्सक्राइब करके रखें यदि नहीं किए हैं तो, क्योंकि यहाँ पर भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ इन फ्यूचर आएंगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कर देना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।